Guys, welcome to resource point. आज अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Vision Ias के करंट अफेयर्स जो कि नवंबर मंथ की है। तो काफ़ी टॉपिक हमारी कंप्लीट हो गई है। आज स्टार्ट करते हैं हम लोग ENVIRONMENT की टॉपिक। ENVIRONMENT में सबसे पहले हम लोग कॉप 26 देखने वाले हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपकी सबमिट हुई है, तो इसे हम लोग डिटेल में देखेंगे। Then यहाँ पे एयर पॉल्यूशन देखेंगे एज यूजुअल जो नेशनल कैपिटल रीजन में। Then यहाँ पे क्लाइड बैंक डिक्लेरेशन है ग्रीन शिपिंग कॉरिडोर्स के ऊपर, तो इसे कंप्लीट करेंगे। बहुत अच्छी अच्छी आर्टिकल्स है, देखती हूँ आज कितना यहाँ पे आर्टिकल्स कंप्लीट कर पाती हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कॉप 26। तो इस बार न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि ये जो कॉप 26 है it means की कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ इसकी सबमिट हुई है, वो भी यूके में ग्लासगो, यूके के द्वारा होस्ट किया गया है ग्लासगो में। और ये जो आपको सबमिट देखने को मिलती है ये United Nation Framework Convention on Climate Change के तहत होती है। अब थोड़ी सी और बात देख लेते हैं। मेन यहाँ पे आप समझो कि ये आपका जो ये कॉप 26 हुआ है इस बार, इसकी क्या सिग्निफिकेंस है। इसका एम था इसके तहत कि जो पेरिस रूल बुक है ना उसको फाइनलाइज करना, और साथ ही जो कॉप 25 हुई थी सबमिट मैड्रिड में 2019 में, जहाँ पे बहुत सारे इश्यूज़ को एग्रीड नहीं किया गया था और बहुत सारी चीज़ें एवं इग्नोर हो गई थी, तो उन सारे चीज़ों के बारे में बात करना और साथ ही साथ जो रूल 16 है यूनाइटेड नेशन क्लाइमेट प्रोसेस के तहत, उसके तहत यहाँ पे बात किया जाना था। उसके बाद आप देखो कि ये जो कॉन्फ्रेंस है ये 197 पार्टीज़ के साथ यहाँ पे आपका एंडेड हुआ है और वो एग्री किए हैं ग्लासगो क्लाइमेट पैक्ट। तो आप देखो कि जो पेरिस एग्रीमेंट हुई थी उसी के तहत यहाँ पे उसको फाइनलाइज करना था। अब उन सारे बातों पे फाइनलाइज करके यहाँ पे ग्लासगो क्लाइमेट पैक्ट निकल कर आया। एक ग्लोबल एग्रीमेंट है जिसमें कि क्लाइमेट से जूझने के लिए जिस तरीके से आज के डेट में हम लोग क्लाइमेट की जो इम्पैक्ट देख रहे हैं उसको मिटिगेट करने के लिए यहाँ पे सारी बातें रखी गई है। इस पैक्ट का एम है कि हमें सबसे पहले ग्लोबल वार्मिंग जो है उसे लिमिट करना होगा और ये लिमिट करना है हमें 1.5 डिग्री सेल्सियस तक, और टारगेट कब तक अचीव करनी है तो 2030 तक। और ये एग्री किया गया है। एक्चुअली ये जो बातें निकल कर आई थी वो 2015 में जब पेरिस एग्रीमेंट हुई थी तब वहाँ से ये बातें निकल कर आई। और जो global green house gas emission है उसको भी यहाँ पे 45% तक कट डाउन करनी है 2030 तक और ज़ीरो लेकर आना है 2050 तक। ओके, तो ज़ीरो यहाँ पे इमिशन की भी बात की जाती है। तो ये सारे मुद्दों पे बात हुई है और ये सारा एम यहाँ पे आपका रखा गया है। अच्छी बात है। चलिए देख लेते हैं कि कॉप 26 से क्या-क्या आउटकम्स निकल कर आए। सबसे पहले एरिया ऑफ डिस्कशन अगर हम लोग देखें तो एम्बिशन, एम्बिशन में कहा गया है कि 2016, सॉरी, कॉप 26 के एंड में 153 कंट्रीज है जिनके द्वारा न्यू क्लाइमेट प्लान को सबमिट किया गया और जिसको हम लोग नेशनली डिटरमाइंड कॉन्ट्रीब्यूशंस देखते हैं। It means कि एक ग्लोबल प्लान होता है इस पैक्ट के तहत और सारे देश अपने हिसाब से अपने देश में जो है जिस तरीके से, अ, उनकी ग्रीन हाउस गैस की इमिशन है, जिस तरीके से उनके देश में एयर पॉल्यूशन की कंडीशन है, ग्लोबल टेम्परेचर जो बढ़ रहे हैं उनमें जो उनकी कॉन्ट्रीब्यूशन है, उन सारी चीज़ों को देखते हुए हर एक देश अपने यहाँ पे कानून बनाते हैं जिसको यहाँ पे नेशनली डिटरमाइंड कॉन्ट्रीब्यूशन कहते हैं। कंट्रीज़ को यहाँ पे रिक्वेस्ट किया गया कि वो फिर से रिविजिट करें और अपनी जो क्लाइमेट प्लेज है उसको फिर से स्ट्रेंथन करे 2022 के एंड में।
उसके बाद अगर टारगेट एक्शन देखें फॉसिल फ्यूल्स के अगेंस्ट में क्या क्या यहाँ पे एक्शन लिया गया, तो पहली बार कॉप डिसीजन हुआ है कि एक्सप्लिसिटली टारगेट एक्शन लेना है फॉसिल फ्यूल्स के अगेंस्ट में। It means कि जो कोल वगैरह का यूज़ किया जाता है, और हमारे देश में तो आपको पता है कि कोयले वगैरह बहुत यूज़ कर किया जाता है, सो उसको धीरे धीरे फेज डाउन करनी है, कुछ ऑल्टरनेटिव इसकी यूज़ करनी है और धीरे धीरे फॉसिल फ्यूल्स की जो सब्सिडीज़ वगैरह है ना उसको भी एकदम फेज़ आउट करनी है, ठीक है। तो ये सबसे बड़ी बात होती है क्योंकि आप देखो कि जिस तरीके से इमिशन हो रही है, जिस तरीके से हमारा जो पोल्यूशन है वो बढ़ता जा रहा है, उसमें सबसे बड़ा रोल फॉसिल फ्यूल्स का ही है। एडेप्टेशन की अगर हम लोग बात करें तो एडेप्टेशन में क्या डिसीजन और डेवलपमेंट हो रहे हैं, तो कंट्रीज़ को यहाँ पे कहा गया है कि एटलीस्ट डबल करना है अपनी जो कलेक्टिव प्रोविज़न है क्लाइमेट फाइनेंस को लेकर, इसको डबल करना है। और एडेप्टेशन हमारा जो है 2019 से ये आपका देखा जाएगा कि ये एक मिनिमम लेवल है जिसमें देखा जाएगा कि 2019 में क्या कंडीशन थी, अब 2025 में क्या कंडीशन है कंपैरिजन के रूप में। 352 मिलियन डॉलर की अगर हम लोग बात करें तो वो प्लेज किया गया था यूनाइटेड नेशन एडेप्टेशन फंड में। एक एडेप्टेशन फंड है जो कि यहाँ पे जितनी कंट्रीज़ अपने देश में, जैसे देखिए हर एक हर एक देश की तो कंडीशन सही नहीं है ना, किसी किसी देश में काफ़ी प्रॉब्लम है, ऊपर से कोविड नाइन्टीन ने हर एक देश की जो है कमर तोड़ रखी है, इकॉनमिक कंडीशन कितनी डाउन हो गई है, तो उन सबको देखते हुए यहाँ पे एक फ़ंड बनाया गया है कि अगर कंट्रीज़ को यहाँ पे प्रॉब्लम होती है कि वो इमिशन कट करे, कोयले का जो है ऑल्टरनेटिव ढूंढ के लाए, तो वो यहाँ पे एडेप्टेशन फंड से भी फंड उनको मिल सकता है। इस फंड का एडवांटेजेस जो है वो एक्सक्लूसिवली यहाँ पे एडेप्टेशन प्रोजेक्ट के लिए है कि क्लाइमेट चेंज को यहाँ पे आपका जो है टैकल करने के लिए जो प्रोजेक्ट है उसके लिए इसको रखा गया है और 100% यहाँ पे ग्रांट बेस्ड होगा, ना कि यहाँ पे लोन दिया जाएगा। ग्रांट और लोन में क्या डिफरेंस होता है, देखिए अगर आप बैंकों से लोन लेते हो ना तो आपको एक सीमित समय के बाद उसको रिटर्न करना होता है, लेकिन जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट को ग्रांट देती है, ग्रांट में कोई भी तरीके का रिपेमेंट नहीं करना होता है। It means कि जितना पैसे दिए जा रहे हैं वो स्टेट सरकार का अपना हो गया। तो इसलिए इस फंड के तहत आप ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे लोन नहीं मिलता है, यहाँ पे ग्रांट दिया जाता है, यानी कि कंट्रीज़ को वापस से जो है इस फंड में अपने पैसे को नहीं रिपेमेंट करनी है। Fine. Sharm el Sheikh work programme है जो कि ग्लोबल गोल रखा गया है एडेप्टेशन का, जिसमें क्या है कि जिस जैसे भी आप देखो कि क्लाइमेट चेंज के इम्पैक्ट से जो वल्नरेबिलिटी निकल कर आ रही है, काफ़ी लोगों की ज़िंदगी जो है वो अस्त व्यस्त हो गई है, इसको हम लोग को देखना है। साथ ही रेजिलियंस स्ट्रेंथन करनी है कि क्लाइमेट चेंज से जूझना है तो कैसे हम लोग को यहाँ पे इसको टैकल करके चलनी है। साथ ही जो कैपेसिटी है लोगों की उसको इंक्रीज़ करना है। ये सारी बातें यहाँ पे एडेप्टेशन के तहत रखी गई है। इंटरनेशनल कार्बन मार्केट अगर हम लोग आर्टिकल सिक्स के तहत देखें तो आर्टिकल सिक्स जिसमें कि आपका मार्केट और नॉन मार्केट जो बेस्ट मैकेनिज्म है पेरिस एग्रीमेंट का, उसको कवर किया गया और इसको फाइनलाइज किया गया था। इसके तहत क्या क्या डिसीजन हुए थे? सबसे पहले थी कार्बन क्रेडिट। कार्बन क्रेडिट जो क्योटो प्रोटोकॉल के तहत जनरेट किया जा रहा था सिंस 2013, इसको कैरिड ओवर किया जाएगा पेरिस मैकेनिज्म तक, बट इसको यूज़ करना है कब तक, तो 2030 तक ही। ये कार्बन क्रेडिट है, ओके।
तो यहाँ पे कार्बन क्रेडिट कहने का मतलब होता है, जैसे कि देखिए आप यहाँ पे कहा जा रहा है कि amounting to 320 M tons of carbon dioxide equivalent. It means कि एक कार्बन क्रेडिट जो है वो आपका बराबर होता है, is equal to होती है 1 ton of carbon dioxide. Okay, तो ऐसा कहा जा रहा है, तो इसको समझिएगा। 5% प्रोसीड होगा ट्रेडिशनल मार्केट मैकेनिज्म के तहत, जो कि मैंडेटरी है। यहाँ पे फंडिंग एडेप्टेशंस जो है वो आगे चलते रहेगा। कंट्रीब्यूट कंट्रीब्यूट करना है फंड को, साथ ही जो डबल काउंटिंग है उसको अवॉइड करना है। जैसे कि आप देखो एक कंट्री से ज़्यादा जो है वो सेम इमिशंस को वो क्लेम नहीं कर सकते। It means कि अगर इमिशन रिडक्शन करना है तो in which more than one country could claim the same emission. साथ ही अवॉइडेंस करनी है डबल काउंटिंग की। डबल काउंटिंग कहने का मतलब है जिसमें कि एक कंट्री से ज़्यादा अगर मान लीजिए कि दो तीन कंट्री है, वो तीनों कंट्री जो है सेम इमिशन रिडक्शंस को क्लेम कर रहे हैं, तो ये आप लोग देखो कि इसको अवॉइड करनी है कि सेम नहीं हो, होगा। हर एक कंट्री की अपनी अलग-अलग ही प्रॉब्लम होती है। हर एक कंट्री में आप देखो कि इमिशन जो है वो अलग-अलग क्राइटेरिया होता है। तो इसको यही कहा गया है कि डबल काउंटिंग जो है इसको अवॉइड करनी है। मान लीजिए कि तीन कंट्री का अगर सेम यहाँ पर रिडक्शन होगा कि ठीक है 47% रिड्यूस करना है बाई 2030 या फिर 50% रिड्यूस करना है बाई ट्वेंटी ट्वेंटी थर्टी, तो ये अगर सेम हो रहा है ना तो ऐसा नहीं है कि एक कंट्री की रिपीटेशन दो बार हो जाए। हर एक कंट्री की अपनी इंडिविजुअल रिपीटेशन और काउंटिंग होनी चाहिए। साथ ही यहाँ पे आप देखो कि जो लॉस एंड डैमेज के फील्ड में देखें तो ग्लासगो जो डायलॉग है यहाँ पे एक फंड क्रिएट किया गया है लॉस एंड डैमेज का। डेवलपिंग कंट्रीज़ जो सॉरी डेवलप्ड कंट्रीज़ जो है वो प्लेस कर रहे हैं कि यहाँ पे वो सपोर्ट करेंगे सैंटियागो नेटवर्क। It means कि एक वेबसाइट है जो कि United Nation F triple C के द्वारा यहाँ पे आपका सेटअप किया गया है और ये लिंक है सारे ऑर्गेनाइजेशन का, जैसे कि डेवलपमेंट बैंक हो गए, तो ये सब जो है ना जो कोई भी देश में अगर यहाँ पे इमिशन को कम करने के लिए, जैसे देखिए हमारे देश में क्या है कि थर्मल पावर प्लांट पे कोयले का इस्तेमाल होता है, अब हम लोग इसकी कोई और ऑल्टरनेटिव अगर लेकर आते हैं तो ऑब्वियस है कि वो कोयले से महंगे होंगे, तो हमें ज़्यादा खर्च करना होगा, हमारा खुद का नुकसान हो रहा है, तो अगर हमारा लॉस हो रहा है, डैमेज हो रहा है, तो उसके लिए भी हमें यहाँ पे जो है मीन सपोर्ट मिलेगा, वो भी डेवलप्ड कंट्रीज़ के द्वारा। रूल्स ऑन ट्रांसपेरेंसी है क्लाइमेट एक्शंस और सपोर्ट का, तो सारे कंट्रीज़ जो है वो एग्रीड हो गए कि अपनी इन्फॉर्मेशन को वो सबमिट करेंगे कि उनके यहाँ कितनी इमिशन है, फिनेंशियल, टेक्नोलॉजिकल और कैपेसिटी बिल्डिंग सपोर्ट को लेकर। कॉमन टाइम फ्रेम देखें तो कंट्रीज़ जो है उनको इनकरेज किया गया है कि पहले भी किया गया था कि आप एक कॉमन टाइम फ्रेम जो है उसको यूज़ कीजिए, मीन्स जैसे 2030 का टारगेट है, फिर 2050 तक एकदम ज़ीरो इमिशन करना है, तो इस तरीके का एक कॉमन टाइम फ्रेम होना चाहिए जिसमें कि सारे कंट्रीज़ जो है ना एक साथ कोशिश करें और अपने हिसाब से जो है कोई पहले अचीव कर ले, जैसे 2030 या फिर 2050, तो इस तरीके से रखना है। वॉलेंट्री प्लेजेस और डिक्लेरेशन एजेंडाज क्या क्या यहाँ पे आपका रहा है ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स टॉक्स के टाइम में। तो ब्रेक थ्रू एजेंडा अगर हम लोग देखें तो एक्चुअली यहाँ पे कंट्रीज़ कमिट किए कि वो एक साथ काम करेंगे, किस किस फील्ड में, क्लीन टेक्नोलॉजीज़ के लिए वो बनाएंगे, सस्टेनेबल सोल्यूशन लेकर आएंगे कि अफोर्डेबल, एसेसिबल और अट्रैक्टिव ऑप्शन होना चाहिए वो भी हर एक इमिटिंग सेक्टर्स में, जैसे कि पावर है, रोड ट्रांसपोर्ट है, स्टील सेक्टर है, एग्रीकल्चर फील्ड है। तो यहाँ पे क्या करना है कि मोस्ट अफोर्डेबल एसेसिबल होने चाहिए, टेक्नोलॉजी होनी चाहिए और अट्रैक्टिव ऑप्शंस होनी चाहिए, और वो भी ट्वेंटी थर्टी के पहले। तो चलिए अच्छी एजेंडा है। क्या हम लोग यहाँ पे इसको साइन किए हैं कि नहीं? तो यस, हम लोग इसको साइन किए, क्योंकि आपको ये पता होना चाहिए कि हम लोग भी यही चाहते हैं कि क्लीन टेक्नोलॉजी हो, सस्टेनेबल सोल्यूशन हो। सस्टेनेबल सोल्यूशन कहने का मतलब है कि आज की डेट में जितनी भी हमें नेचुरल रिसोर्सेज की बेनिफिट मिल रही है वो आगे आने वाले जनरेशन को भी मिलनी चाहिए। तो सस्टेनेबल सोल्यूशन है जो कि अफोर्डेबल हो। अब ऐसी भी नहीं सोल्यूशन होनी चाहिए जो कि हमें जो है आज के डेट में अगर फिफ्टी रुपीज़ खर्च कर रहे हैं तो हमें फाइव हंड्रेड रुपीज़ खर्च करना पड़े। इट और ये तो आप छोड़ो, फिफ्टी रुपीज़ की जगह अगर डेढ़ सौ भी खर्च करने पड़े तो वो भी अफोर्डेबल में काउंट नहीं होगा। तो एटलीस्ट अफोर्डेबल होनी चाहिए, एसेसिबल होनी चाहिए कि हर एक लोगों तक पहुँचे और लोगों को अट्रैक्टिव भी लगना चाहिए कि हाँ ये बेटर ऑप्शन है, ये बेटर ऑल्टरनेटिव है। फाइन। सेकंड है यहाँ पे ग्लोबल मीथेन प्लेज। तो ग्लोबल की मीथेन के लिए क्या है, एक वॉलेंट्री नॉन बाइंडिंग एग्रीमेंट है। वॉलेंट्री कहने का मतलब है कि सबके लिए ये मैंडेटरी नहीं है, ठीक है, और नॉन बाइंडिंग है कि सारे कंट्रीज़ को यहाँ पे आ, बिल्कुल से बाउंडेशन नहीं है कि सारे रूल्स रेगुलेशंस को वो फॉलो करें जितने भी सिग्नेटरी कंट्रीज़ हैं। तो वो यहाँ पे एटलीस्ट वो यहाँ पे प्रॉमिस कर रहे हैं कि अपनी मीथेन इमिशन जो है वो एटलीस्ट थर्टी परसेंट तक कट डाउन करेंगे बाई ट्वेंटी थर्टी तक। तो इसको क्या हम लोग साइन किए हैं? तो बिल्कुल भी साइन नहीं किए। एक्चुअली हमारे यहाँ मीथेन इमिशंस जो है एक्चुअली आप लोग देखोगे कि एग्रीकल्चर सेक्टर में काफ़ी ज़्यादा होती है। तो आपको पता है कि एग्रीकल्चर सेक्टर में हमें रिफॉर्म करने में थोड़ा बहुत तो टाइम लगेगा, तो इसलिए इतने रिस्क वाली चीज़ें हम लोग कभी भी साइन नहीं करते हैं। देन यहाँ पे ग्लासगो लीडर्स डिक्लेरेशन है फॉरेस्ट एंड लैंड यूज़ को लेकर। तो यहाँ पे इस डिक्लेरेशन में ये कमिट किया गया है कि कंट्रीज़ जो है वो हॉल्ट करेगी और रिवर्स करेगी डिफॉरेस्टेशन को। जहाँ पे भी आप देखो मरुस्थलीकरण हो चुकी है, ऐसी ज़मीन हो चुकी है जिसे यूज़ नहीं किया जा सकता, उपजाऊ नहीं है, तो उसको हम लोग को रिवर्स करनी है। इट मीन्स कि उसे फटा फर्टाइल लैंड में जो है कन्वर्ट करनी है, इस तरीके से करनी है कि वहाँ कल्टीवेट कर सके, वहाँ पे एग्रीकल्चर जैसी जो है खेती हो सके। तो ये काम करना है ट्वेंटी थर्टी तक। तो इसे भी हम लोग जो है साइन नहीं किए क्योंकि ऑलरेडी हमारे यहाँ काफ़ी फर्टाइल लैंड है, तो हमें इस पर काम करने की उतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। और जहाँ पे डिफॉरेस्टेशन होती जा रही है जिस जगह पे, तो हमारे यहाँ ऑलरेडी बहुत सारे स्कीम्स है जिसमें कि एफॉरेस्टेशन करने का काम हम लोग कर रहे हैं, और उसमें से आप देखो कि कैंपा है, तो हम लोग ऑलरेडी इस चीज़ पर फोकस करते ही जा रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पर हम लोग इसको साइन नहीं किए। नेक्स्ट है forest agriculture and commodity trade statement. Actually ये जॉइंटली यहाँ पे लीड किया जा रहा है यूके और इंडोनेशिया के द्वारा, और इसका एम है कि सस्टेनेबल ट्रेड को सपोर्ट करना। जैसे कमोडिटी प्रोड्यूसिंग और कमोडिटी कंज्यूमिंग कंट्रीज़ है ना, इनके बीच में जो व्यापार हो रहा है, जैसे कोई कंट्री है जो मैन्युफैक्चर करते हैं वो प्रोड्यूस करते हैं, कोई कंट्री है कि उनके मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट को कंज्यूम करते हैं, तो इनके बीच में जो यहाँ पे व्यापार हो रहा है उनको सपोर्ट करना है। तो क्या हम लोग इन बातों पर अपनी सहमति दिखाए हैं, इसे साइन किए हैं? तो ऑब्वियसली नॉट. ओके, देन आता है कि sustainable agriculture policy action agenda. तो यहाँ पे जो सिग्नेटरीज हैं उनका यहाँ पे मानना है कि अर्जेंट एक्शन लेकर आना है, इन्वेस्टमेंट करना है जिससे कि नेचर को प्रोटेक्ट कर सके और शिफ्ट हो, जैसे कि ज़्यादा से ज़्यादा सस्टेनेबल तरीका हम लोग लेकर आए, जैसे कि फार्मिंग हो, क्योंकि आपको पता है कि हम लोग के यहाँ खेती वगैरह ऐसी होती है, फार्मिंग सेक्टर हमारी ऐसी है जिसमें कि ग्राउंड वाटर की एक्सट्रैक्शन काफ़ी हद तक हो रही है। साथ ही मीथेन इमिशन की जो एक प्रॉब्लम है वो हम लोग ऑलरेडी इससे रिलेटेड कुछ आर्टिकल्स लास्ट ईयर हम लोग इसको रीड कर चुके हैं, जिसमें ये देखने को मिला कि नाइन्टी परसेंट जो इमिशंस है मीथेन की वो एग्रीकल्चर सेक्टर से होती है। और ऊपर से आप देखो कि हमारे यहाँ के जो एग्रीकल्चर सेक्टर्स में जितने फार्मर्स इंगेज्ड है उनकी लाइफस्टाइल और लाइवलीहुड कुछ खास जो है यहाँ पे चेंज नहीं हो पा रही है। तो इसलिए ये कहा जा रहा है कि हमें नेचर को तो प्रोटेक्ट करना ही है, साथ ही साथ हमें अपने फार्मिंग सेक्टर्स को जो है वो एक सस्टेनेबल तरीके से लेकर आना है। तो क्या हम लोग इस पर भी सहमत दिखाए हैं, साइन किए हैं? तो बिल्कुल भी नहीं। अब आती है declaration on the accelerating the transition to hundred percent zero emission cars and vans. जैसे आपको पता है कि ये जो हम लोग हंड्रेड परसेंट रिडक्शन करने की बात कर रहे हैं तो वो कार्स और वैन्स में कर रहे हैं, क्योंकि आपको पता है कि हमारे यहाँ फेम टू है जिसमें कि हम लोग यहाँ पे फास्टर एडॉप्शन कर रहे हैं जो भी हाइब्रिड और इलेक्ट्रिक व्हीकल है, तो इसको हम लोग बहुत ज़्यादा बढ़ावा दे रहे हैं। जैसे आप हमारे देश में ही देख रहे हो कि सीएनजी की भी हम लोग यहाँ पे प्रमोट कर रहे हैं, काफ़ी सीएनजी किट गाड़ियों में लगाई जा रही है, सीएनजी कार वगैरह आ रहे हैं। साथ ही साथ आप देखो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स भी काफ़ी हद तक आ चुके हैं, बसेस वगैरह चल रही है, चाहे वो पब्लिक हो, ज़्यादा से ज़्यादा अभी पब्लिक व्हीकल्स में आई है। तो इसलिए इसका एम है कि सारे जितने सेल्स हो रहे हैं न्यू कार्स का वो एक साथ और वैन्स का भी एक साथ हो, जिससे कि ज़ीरो इमिशन हम लोग कर सके कब तक, तो ट्वेंटी फोर्टी तक, ठीक है। तो इसको हम लोग साइन किए क्योंकि ऑलरेडी हम लोग इस, इस पर काम कर रहे हैं और काम करना भी चाहते हैं। साथ ही beyond oil and gas alliance है जिसे बोगा कहते हैं, तो ये एक इंटरनेशनल कोएलिशन है सरकार की और स्टेक होल्डर्स की, जो एक साथ काम करेंगे और मैनेज करना चाहेंगे जो ऑयल और गैस प्रोडक्शन है उसको फेज़ आउट करना। तो इसके, इसमें भी हम लोग जो है साथ नहीं दिए। तो एक्चुअली हम लोग सिर्फ दो ही जगह यहाँ पे साइन किए हैं, एक तो ब्रेक थ्रू एजेंडा है एंड then यहाँ पे डिक्लेरेशन जो कि hundred percent zero emission cars and vans है, ठीक है। अब यहाँ पे आते हैं, देखते हैं कि कंटेंशन, कंटेंशियस जो इश्यूज़ है वो अभी तक भी रह गई है। It means कि कॉप ट्वेंटी सिक्स में इतने मुद्दों पे बात करते हुए भी कुछ बातें रह गई है, तो वो क्या है? सबसे पहले credibility, action and commitment gap. Target जो रखा गया है ट्वेंटी थर्टी का वो अभी भी पूरी तरीके से टारगेट नहीं है। कुछ जो कमिटमेंट है इससे क्या होगा कि ग्लोबल वार्मिंग होगी ही, और ग्लोबल वार्मिंग जो हम लोग कह रहे हैं कि 1.5 डिग्री हमें मैनेज करना है, बट हमारा जो इस तरीके का कुछ कमिटमेंट है उससे ये बताया जा रहा है कि 1.5 से भी बढ़कर जो ग्लोबल इमिशन है वो 2.4 डिग्री सेल्सियस भी जाएगा। सॉरी, ग्लोबल जो टेम्परेचर है वो ग्लोबल वार्मिंग इतनी बढ़ सकती है। पुअर पॉलिसी इम्प्लीमेंटेशन है, कह तो दिया जाता है, जैसे कि आप पेरिस एग्रीमेंट भी आप देखे ही होंगे कि बहुत अच्छी लगती है कि कागज़ों में सारी बातें, बट क्या ये हकीकत में इम्प्लीमेंट होती है कि नहीं। इम्प्लीमेंटेशन अगर हम लोग देखें तो बहुत ही पुअर है, तो इस पर काम करने की ज़रूरत है। साथ ही रिफ्ट्स ओवर फाइनेंस, जो सेकंड मेजर इश्यूज़ हैं हमारे इस धरती पे, वो है फाइनेंस की crunches. Not even in India बल्कि आप और भी कंट्रीज़ देखोगे जो कि डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, उनमें फ़ंड्स की काफ़ी कमी होती है। तो ये एक मेजर इश्यूज़ कहा जा रहा है कि फ़ंड की कमी के कारण जो है कोई भी देश चाह कर भी क्लाइमेट एक्शंस को टैकल नहीं कर पाते। अनप्रिडिक्टेबिलिटी और लो एसेसिबिलिटी देखने को मिलती है। क्लाइमेट फाइनेंस जो लैंडस्केप है ये काफ़ी ज़्यादा फ्रेगमेंटेड है। अगर आज के डेट में हम लोग देख रहे हैं क्लाइमेट चेंज की इम्पैक्ट, तो इसका ना ही इम्पैक्ट एक है ना ही कॉन्सिक्वेंसेज एक है, बहुत सारा है और हर एक तरीके से आपको देखने को मिलता है। तो ऑब्वियस है कि अगर हम लोग को टैकल भी करना होगा तो हर एक जगह यहाँ पे ध्यान देने की ज़रूरत है। तो डिफरेंट डिफरेंट क्राइटेरिया है, डिफरेंट फंड्स है जो कि यहाँ पे ज़रूरी है इसको इस्तेमाल करना। ग्रांट्स बेस्ड फाइनेंस होनी चाहिए। आप देखो कि एडेप्टेशन फंड जो अभी मैं बताई वहाँ पे ग्रांट्स दिए जाते हैं कंट्रीज़ को, ना कि वहाँ पे लोन दिए जाते हैं। तो ये भी उतने ही इंपॉर्टेंट है कि ग्रांट बेस्ड फाइनेंस जो है ये होनी चाहिए। लेकिन आप देखो कि यहाँ पे जो एडेप्टेशन फाइनेंस है ना, 71% जो एडेप्टेशन फाइनेंस है वो लोन के फॉर्म में प्रोवाइड किया जाता है, ना कि ग्रांट के फॉर्म में। तो अगर कोई भी कंट्री लोन लेती है तो उनके ऊपर हो जाता है कि उन्हें फिर से वापस रीपेमेंट करना होता है। तो क्यों ना ये जो एडेप्टेशन फंड लाया गया है इसको 110% जो है 100% एटलीस्ट इसको ग्रांट फॉर्म में कर देना चाहिए। तो ये भी एक प्रॉब्लम है। इनएडिक्वेसी है। एनुअल कॉस्ट जो आपको देखने को मिलेगा डेवलपिंग कंट्रीज़ में जो लगता है इस सारे चीज़ों को टैकल करने में, जैसे कि क्लाइमेट चेंज का एक कॉन्सिक्वेंसेस आपको फ्लड देखने को मिलेगा, ड्रॉट भी है, हीट वेव्स है, अदर एक्सट्रीम वेदर्स है। तो इसके कारण आप देखो कि खर्चे जो है ऑलरेडी बढ़ चुके हैं हर एक देश में। लो फोकस है एडेप्टेशन पे, लोग जो है ना एडेप्टेशन पे ज़्यादा फोकस नहीं करते। 2019 में ये कहा गया है कि सिर्फ यहाँ पे 25% ही है टोटल क्लाइमेट फाइनेंस का जो कि रिसीव किया गया है। कंट्रीब्यूशन अगर हम लोग ग्लोबल क्लाइमेट फाइनेंस का देखें तो ये मिटिगेशन एक्टिविटीज़ से ही आपको देखने को मिलेगा, जैसे कि रिन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट है तो हमारा टारगेट भी है। अब आप ये बताइए कि 2040 तक हमारी क्या टारगेट है, कितने गीगावाट्स जो है हमें अचीव करनी है, जो कि एक ऑफन सीन देखा जाता है कि एक बेटर इन्वेस्टमेंट है, लेकिन एडेप्टेशन सही तरीके से नहीं किया जाता, फोकस इसमें बहुत ज़्यादा कम है। ट्रस्ट इशू भी है। डेवलप कंट्रीज़ को ये कहा जाता है कि हेल्प कीजिए डेवलपिंग कंट्रीज़ में, बट डेवलप कंट्रीज़ समटाइम्स जो है वो हेल्प नहीं करती, जिसके कारण एक ट्रस्ट डेफिसिट देखने को मिलता है। लैक ऑफ स्टर्न एक्शन है, लॉस और डैमेजेस भी होती है। कई डेवलपिंग कंट्रीज़ है जो कि कंसिस्टेंटली वो यहाँ पे अवॉइड करिए कोई भी लाइबिलिटी और कंपनसेशन क्लेम्स। लॉस हो रहा है, डैमेज हो रहा है तो उनको कंपनसेशन भी नहीं मिल पा रहा है, तो ये भी एक प्रॉब्लम है। इसके अलावा भी आपको और इश्यूज़ देखने को मिलेगा कि जो यहाँ पे क्रेडिट, कार्बन क्रेडिट की बात की जा रही है, carbon credit is equal to 1 ton of carbon dioxide, तो ये जनरेट किया गया है क्योटो प्रोटोकॉल के तहत, तो ये भी डिसइंसेंटिवाइज है। It means कि यहाँ पे अगर कोई कंट्री अपने यहाँ कार्बन डाइऑक्साइड की इमिशन को कम कर रहे हैं तो उनको इंसेंटिव्स देने की ज़रूरत है। जब तक आपको रिवॉर्ड नहीं मिलेगा तब तक आप मेहनत नहीं करोगे। तो इसलिए यहाँ पे अगर देश अपने यहाँ कुछ इमिशन कम कर रहे तो उनको एक रिवॉर्ड के फॉर्म में इंसेंटिव्स देनी चाहिए। साथ ही लैक ऑफ फोकस है, सेक्टोरल स्पेसिफिक टारगेट।
आप देखो कि इमिशन जो हो रही है वो अलग-अलग जगह पे हो रही है। हमारे यहाँ आप देखो थर्मल पावर प्लांट से इमिशन हो रही है, हमारे यहाँ एग्रीकल्चर सेक्टर से इमिशन हो रही है, व्हीकल से इमिशन हो रही है। तो ये जो इमिशन हो रही है वो अलग-अलग है, तो सेक्टर बेस्ड टारगेट भी होनी चाहिए। और बहुत सारे कंट्रीज़ है जो आज की भी डेट में फॉसिल फ्यूल्स में ही वो उनकी ज़िंदगी व्यतीत हो रही है, जैसे कोयले हो गए, नेचुरल गैस हो गए, तो इनके मीट के लिए आप देखो कि काफ़ी ज़्यादा जो है आ, इस तरीके का इमिशन होता है, तो उस पर भी ध्यान देने की ज़रूरत है। Okay, so these are the loopholes जो कि लूप होल्स ही मैं कहूँगी क्योंकि अभी तक इस पर उतना ज़्यादा काम नहीं किया गया। ये मेन मुद्दा है कि आप पॉलिसीज़ बना लो, फ्रेमवर्क कर लो सारी चीज़ों को, लेकिन जो बेसिक मुद्दा है उस पर अगर ध्यान नहीं दे रहे हो तो फिर यहाँ पे मुश्किल है सारी चीज़ों को टैकल कर पाना। वे फॉरवर्ड में कहा जा रहा है कि कंट्रीज़ को यहाँ पे क्या करना चाहिए कि एम्बिशंस जो है वो 2022 तक रखना चाहिए कि वो 1.5 डिग्री पाथवेज को वो यहाँ पे फॉलो करेंगे अंडर the Paris agreement और according to the Paris agreement. और यहाँ पे ये भी देखा जा रहा है कि अर्जेंट नीड है, जिस भी तरीके का यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी की ज़रूरत है कि जो नेशनल नेट ज़ीरो टारगेट रखा गया है उसके एक ट्रांसपेरेंट असेसमेंट की ज़रूरत है। ग्लोबल वार्मिंग को लिमिट करने की ज़रूरत है 1.5 डिग्री सेल्सियस से, जिसमें कि फार रीचिंग ट्रांसफॉर्मेशंस जो है उसको करने की ज़रूरत है कि हम लोग यहाँ पे पावर जनरेट करें, बिल्डिंग यहाँ हो, यहाँ पे industry, transport, land use, coastal zone management, तो ये सारी चीज़ों पे ध्यान देने की ज़रूरत है। साथ ही यहाँ पे ग्लासगो जो लॉस एंड डैमेज फैसिलिटी है उसको इस्टेब्लिश करने की ज़रूरत है as a financial mechanism. And then यहाँ पे आप देखो कि वेल एग्जीक्यूटेड स्टॉक टेक होना चाहिए, जिससे क्या है कि हम लोग ये इवेल्युएट कर पाते हैं कि क्या नेशंस जो है वो अपनी कमिटमेंट को फुलफिल कर पा रही है कि नहीं। और साथ ही साथ कंट्रीज़ जो है वो वॉलंटरी अवॉइड कर सकती है क्रेडिट यूज़ करना, यानी कि जो भी प्रोजेक्ट है क्योटो प्रोटोकॉल के तहत जो यहाँ पे कार्बन क्रेडिट कहा गया, तो ये सारे जो क्रेडिट है ना उसको यूज़ करने से उनको वॉलंटरी अपना एग्रीमेंट होनी चाहिए। तो ये सारी कुछ बातें हैं बेसिक फैक्ट्स एंड फिगर्स है जिसको आपको याद रखनी है। अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि एक्सप्लेन, यानी कि इंपॉर्टेंट टर्म्स को यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया, जैसे लॉस एंड डैमेज कहा गया तो इसका क्या मतलब होता है बेसिकली आप ये समझो। लॉस एंड डैमेज को यहाँ पे रिलेट किया गया है कि क्लाइमेट चेंज का जो इम्पैक्ट है उससे बेसिकली आप देखो कि लॉस ही हुआ है, तो इसको हम लोग अडेप्टेड तो नहीं कर सकते, जहाँ पे लॉस है वो परमानेंट ही है। तो यहाँ पे आपका दोनों चीज़ कवर होगा, स्लो ऑनसेट प्रोसेस भी होगा, जैसे कि आप देखो कि अगर ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है तो ग्लोबल टेम्परेचर बढ़ रहे हैं, उसके कारण क्या होता है कि ग्लेशियर पिघल रहे, ग्लेशियर पिघल रहे तो धीरे धीरे आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पे सी लेवल जो है वो राइज हो रहे हैं, धीरे धीरे टेम्परेचर बढ़ती ही जा रही है और एक्सट्रीम इवेंट हो जाती है। सी लेवल राइज हो रही है तो इसमें it means कि फ्लड लाइक सिचुएशन अराइज होगी और टेम्परेचर जैसे कि आपका बढ़ते जा रहा है तो आप देख रहे हो कि अरेबियन सी में भी जो है साइक्लोन की कंडीशंस बढ़ते जा रही है। ट्रॉपिकल साइक्लोन्स जो है वो बैक टू बैक है, चाहे वो बे ऑफ बंगाल में हो या फिर अरेबियन सी में हो, तो ये सारी कंडीशंस आपकी जनरेट हो पा रही है, जिससे कहीं ना कहीं जो है वो लॉस और डैमेज ही है, चाहे वो पब्लिक प्रॉपर्टी हो या प्राइवेट प्रॉपर्टी हो या फिर जान माल की ही क्षति क्यों ना हो। फाइन। मार्केट और नॉन मार्केट बेस्ड जो मैकेनिज्म कहा गया है इसमें आपका तीन तरीके का मैकेनिज्म है। फर्स्ट है कि वॉलेंट्री कॉपरेशन, अगर कोई देश चाहते हैं कि वो यहाँ पे कॉपरेट करना चाहते हैं तो वो आकर कर सकते हैं, उनके ऊपर कोई भी तरीके की मैंडेटरी प्रोसेस नहीं लगाई गई है क्लाइमेट गोल्स को लेकर। साथ ही एम है कि किस तरीके से एम्बिशन को राइज करनी है। और साथ ही आप देखो कि यहाँ पे तीन है यहाँ पे, एक तो है आर्टिकल 6.2, 6.4 एंड 6.8। 6.2 में आपको देखने को मिलेगा कि इंटरनेशनली ट्रेडेड मिटिगेशन आउटकम्स है, जिसमें कि आपका इमिशन कट जो है वो रखा गया है और इसको मेज़र किया जाएगा टर्म्स ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड में कि कितने कार्बन डाइऑक्साइड के टर्म्स जो है वो यहाँ पे इमिशन आपका कट हो पा रहा है। आर्टिकल 6.4 में क्या है कि न्यू इंटरनेशनल कार्बन मार्केट ये बनाई जाएगी जिसमें जितनी भी इमिशन कट हो रहे हैं उसकी ट्रेड की जाएगी। साथ ही यहाँ पे 6.8 में क्या है कि आपका जो है यहाँ पे एक फॉर्मल, अ, फ्रेमवर्क होगा क्लाइमेट कॉपरेशंस को लेकर जो कि कंट्रीज़ के बीच में होगी, जहाँ पे ट्रेड जो है वो इन्वॉल्व नहीं हो, जैसे कि डेवलपमेंट एड हो, यानी कि अगर कोई कंट्री अपने यहाँ पे कुछ डेवलप करना चाहते हैं इस क्लाइमेट चेंज को टैकल करने के लिए तो उनको मदद की सहायता होती है, तो वो चीज़ों को यहाँ पे जो है आपका, अ, रखा गया है। और 6.4 में आपको सस्टेनेबल डेवलपमेंट मैकेनिज्म देखने को मिलेगा। तो एटलीस्ट आप ये समझो कि ये जो सारे आर्टिकल्स हैं, you don't need to remember this all the articles, you just need to remember the facts and the, uh, जो आपकी यहाँ पे, अ, बैकग्राउंड बातें हैं उसको ध्यान रखना है, जैसे कि market and non market based mechanism क्या है, ठीक है। तो वॉलेंट्री ये आपका कॉपरेशंस को कहा जा रहा है। देन आते हैं यहाँ पे आपके स्टार्टिंग में इंटेंडेड गोल कहा जा रहा है कि कॉप 26 की क्या है। सबसे पहली बात तो नेट ज़ीरो 1.5 डिग्री सेल्सियस, ये आपको पता है कि कंट्रीज़ जो है उनको कहा गया है कि नेट ज़ीरो कार्बन इमिशन करना है और कब तक का टारगेट रखा गया है कि आपको ईयर याद रखनी है 2050 तक। देन यहाँ पे क्या है कि आपका, अ, प्रोटेक्ट करना है इकोसिस्टम को और हैबिटाट को, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि क्लाइमेट चेंज के कारण आप देख रहे हो कि ग्लेशियर पिघल रहे हैं, साथ ही आइस शीट्स जो है वो पिघल रहे हैं, जहाँ पे बहुत सारे जो है पोलर बियर्स वगैरह और बहुत सारे जीव जंतु की हैबिटाट होती थी जो कि परमानेंटली लॉस हो गया, जिसके कारण बहुत सारे स्पीशीज़ जो है वो ख़त्म हो गए। तो एट लास्ट क्या हो रहा है कि उनके रहने का जगह ख़त्म हो रहा है, इकोसिस्टम बर्बाद हो रहे हैं, तो इसको प्रोटेक्ट करना है। फाइनेंस मोबिलाइज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अभी हमने देखा कि सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है कि देशों को यहाँ पे लोन दिया जाता है instead of finance, uh, instead of grant. तो ग्रांट देने की ज़रूरत है, ना कि लोन देने की ज़रूरत है। कोलैबोरेशन की ज़रूरत है कि पार्टीज़ जो कॉप 26 में है उनको यहाँ पे ज़रूरत है कि वो यहाँ पे कोलैबोरेट करे और जो पेरिस रूल बुक है ना उसको फाइनलाइज करे। So these are the things जो कि हम लोग यहाँ पे कॉप 26 देखें। तो आई होप कि कॉप 26 में क्या-क्या बातें हुई और जितना भी आपने सुना होगा न्यूज़ में वो सारी चीज़ें आपका आज की डेट में जो है वो फिर से रिवाइज हो गया होगा। Okay, so you have to remember each and every point which is very important, क्योंकि पेरिस एग्रीमेंट के टाइम में भी आप देखे थे कि काफ़ी ज़्यादा उससे क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसलिए कॉप 26 में भी आपका क्वेश्चन जो है पूछने की बहुत बहुत चांसेस हैं। यहाँ पे कुछ रिलेटेड टर्म्स है उसे हम लोग देख लेते हैं जो न्यूज़ में थी। सबसे पहले ग्लोबल रेजिलियंस इंडेक्स इनिशिएटिव है ये, तो ये इनिशिएटिव लॉन्च किया गया था कॉप 26 के ही दौरान। इस बार आपको ये इंडेक्स देखने को मिला। 10 ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें कि आप देख सकते हो कि यहाँ पे United Nation Office for Disaster Risk Reduction है, इंश्योरेंस डेवलपमेंट फोरम है, coalition for disaster resilient infrastructure है। अच्छा, ये आप बताइए कि सी डी आई आर का हेड क्वार्टर कहाँ है? ओके, तो इन तीनों के द्वारा मिलकर जो है ये आपका ग्लोबल रेजिलियंस इंडेक्स इनिशिएटिव ये आपका लाया गया है इस बार। इसमें क्या है कि ग्लोबली कंसिस्टेंट मॉडल ये आपका प्रोवाइड करेंगे कि जो रेजिलियंस है सारे सेक्टर में और जोग्राफिक्स में उन सारी चीज़ों को ये असेसमेंट किया जाएगा। रेजिलिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर कहने का मतलब है कि जैसे बाढ़ आती है, फ्लड आती है, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा जो हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर है वो टूट से जाते हैं। जैसे अर्थक्वेक भी आए, साइक्लोन भी आए, तो काफ़ी इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो ब्रेकडाउन हो जाते हैं। जैसे आपका ब्रिजेस हो गए, रोड हो गए, साथ ही बहुत सारे ऐसे जो कि आपके इंफ्रास्ट्रक्चर ब्रेक ब्रेक हो जाते हैं। तो उसके लिए आप देखो कि यहाँ पे रेजिलियंस की बात की जाती है कि एक्चुअली जो नेचुरल डिजास्टर आ रही है ना, तो एटलीस्ट ऐसी इंफ्रास्ट्रक्चर होनी चाहिए जो उस नेचुरल डिजास्टर्स को सहन कर सके। सेकेंड है यहाँ पे COP twenty six charter of action, इसको यहाँ पे लाया गया है एनर्जी एंड रिसोर्स इंस्टीट्यूट के द्वारा, जो कि आपका तेरी है। और साथ ही साथ यहाँ पे आप देखो कि जो जो ग्लासगो क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस हुआ है उसी के बाद इसको भी लाया गया है। फिर है Glasgow financial alliance for net zero, तो ये ओरिजिनली आपका अनवील हुई थी अप्रैल 2021 में, और ये एक फोरम है जिसमें कि जितने भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, लीडिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, वो यहाँ पे एक साथ आएंगे और ट्रांजिशन को एक्सेलरेट करेंगे कि यहाँ पे नेट ज़ीरो ग्लोबल इकॉनमी जो है वो ट्रांजिट हो। जैसे कि पेरिस एग्रीमेंट में कहा गया था कि ग्लोबल टेम्परेचर हमें मेंटेन करना है, साथ ही नेट ज़ीरो ग्लोबल इकॉनमी की बात की गई थी, तो उन सारी चीज़ों को यहाँ पे आपका और भी ज़्यादा आगे ले जाया जाएगा। ये आपका लॉन्च किया गया है, लॉन्च किया गया था United Nation special envoy for climate action and finance के द्वारा। यहाँ पे आपका United Nation F triple C भी है, साथ ही साथ यहाँ पे कॉप ट्वेंटी सिक्स के प्रेसिडेंसी भी इसका साथ दे रहे हैं। तो हल्का फुल्का ध्यान रखिएगा, इतना ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट नहीं है। अब यहाँ पे बात याद रखनी है आपको नेट ज़ीरो की। ये जो ऑब्जेक्टिव है नेट ज़ीरो का, ये नेट ज़ीरो इमिशन रीच करना है कब तक, तो ट्वेंटी फिफ्टी तक। टारगेट जो है वो यहाँ पे है कि ज़ीरो कंपेन, यानी कि यूनाइटेड नेशन की जो ज़ीरो कंपेन्स है उसी के बेसिस पे ये टारगेट भी लाया गया है। साथ ही यहाँ पे आप देखो कि जो मेंबर है ये आपका ग्लोबल फाइनेंशियल, इसके अंदर global financial alliance for net zero, तो जो मेंबर है इसमें कौन कौन है, तो नेट ज़ीरो बैंकिंग अलायंस है, net zero asset manager initiative है। तो इतना ज़्यादा आपको याद नहीं रखना है, बस हल्का फुल्का ध्यान रखिएगा कि हमारा नेट ज़ीरो का जो टारगेट है वो ट्वेंटी फिफ्टी तक है। 2019 से पहले क्या था कि यूनाइटेड नेशन जो जनरल असेंबली है उनके द्वारा भी लॉन्च किया गया था रिस्पॉन्सिबल जो बैंकिंग है उन्हीं के साथ, जैसे कि बैंक्स जो है वो एग्रीड हुए थे कि वो काम करेंगे क्लाइंट के साथ जिससे कि सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस को इनकरेज कर सके। हमें क्लाइमेट चेंज को अगर टैकल करना है तो सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस पे ध्यान देनी होगी। क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स ये तो हर साल ही आपका लाया जाता है और इंडिया के द्वारा आप देखो कि top ten best performing countries में ये काउंट हुए हैं। It means कि क्लाइमेट चेंज करने के लिए हमारा परफॉर्मेंस है यहाँ पे तो कैसी परफॉर्मेंस है इसको मेजर की कर, की जाती है। सबसे हाईएस्ट रैंक कंट्री है वो है डेनमार्क। और क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे 60 कंट्रीज़ है और यूरोपियन यूनियन भी है, जिसमें कि 90% प्लस यहाँ पे ग्लोबल इमिशन आपको देखने को मिलेगा। ग्रीन हाउस गैस की इमिशन जो है यहाँ पे सबसे ज़्यादा आपको 60 कंट्रीज़ और यूरोपियन यूनियन कंट्रीज़ में ही है। फोर कैटेगरीज में यहाँ पे मेज़र किया जाता है। सबसे पहले है कि ग्रीन हाउस गैस इमिशन कितनी हो रही है, रिन्यूएबल एनर्जी के बेसिस पे देखा जाता है, एनर्जी यूज़ है एंड क्लाइमेट पॉलिसी है। अगर क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स के बाद बारे में बात करें कि इसको डेवलप किसके द्वारा किया जाता है, तो ये है जर्मन वॉच, जो कि एक टूल है जिसमें कि हमारे इंटरनेशनल जो क्लाइमेट चेंज पॉलिसी है उसमें ट्रांसपेरेंसी कितनी इंक्रीज़ हो रही है इसको देखा जाता है। So this index is also important, but more important क्या है यहाँ पे ग्लोबल रेजिलियंस इंडेक्स इनिशिएटिव। ये सबसे पहले आपसे पूछा जाएगा कि इस इंडेक्स को किसके द्वारा लॉन्च किया गया है, तो थोड़ा बहुत ध्यान रखिएगा कि हाँ यहाँ पे थ्री ऑर्गेनाइजेशन है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फाइन, अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट आर्टिकल में। हाँ, so this is all about this article COP twenty six. I hope कि आपको ये आर्टिकल अच्छी लगी हो, बेसिक फैक्ट समझ में आई हो। नेक्स्ट आते हैं air pollution in national capital region. As usual आप लोग को पता है कि हर साल जो है हम लोग इस टॉपिक के बारे में रीड करते हैं। तो रिसेंटली जो यहाँ पे नेशनल कैपिटल रीजन में जो स्टेट है उनको यहाँ पे डायरेक्ट किया गया है कि वो इम्प्लीमेंट एक्शन ले, वो भी इमरजेंसी कैटेगरी के तहत, जो कि ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान के तहत है। और ये जो ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान है इसके बारे में डिटेल में देखेंगे। और यहाँ पे ये आपका जो रिस्पॉन्स प्लान लाया गया ये एयर पॉल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए। तो इसके बारे में पहले समझिए कि ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान ये है क्या। स्टेप बाय स्टेप ये आपका गाइड है कि क्या करना है हमारे दिल्ली और एनसीआर वाले रीजन में, जो कि काफ़ी हैविली पॉल्यूटेड है। तो यहाँ पे पॉल्यूशन को कम करने के लिए क्या करना है, तो इसके बारे में यहाँ पे आपका बात यहाँ पे प्लान रखी गई है। इसको अप्रूव किया गया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा 2016 में। तो ये बातें याद रखनी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आप देखो एक्सट्रीम मेजर्स को यहाँ पे रखा जाता है, जैसे कि स्कूल बंद करनी है अगर पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा है एयर में तो स्कूल को बंद करनी है। साथ ही ऑड इवन जो रोड स्पेस है, जैसे कि आप देखे थे कि ऑड इवन जो स्कीम लाया गया था कि जो ऑड डेज़ है वन थ्री फाइव, इस दिन जो है ऑड नंबर वाले कार्स जो है वो रोड पे रहेंगे और इवन डेज़ जो है टू फोर और सिक्स इस दिन इस दिन इवन नंबर ऑफ़ कार्स जो है इवन नंबर वाले कार जो है वो रोड में रहेंगे। तो इस तरीके से ये सारे स्कीम्स जो है यहाँ पे काम कर किए जाते हैं। इस तरीके से जब पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा दिल्ली में बढ़ जाता है। अच्छा, एक बात बताइए कि दिल्ली में जो रीज़न पॉल्यूशन बढ़ रही है और एनसीआर वाले रीजन में, इसका क्या रीज़न है? इसका कारण है कि पॉल्यूशन आपको देखने को मिलेगा कि जो व्हीकल एग्जॉस्ट करते हैं, व्हीकल से बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन है। और साथ ही साथ आप देखो ट्रांसपोर्ट सेक्टर जो है वो मेन सोर्स है पार्टिकुलेट मैटर 2.5 इमिशन का। साथ ही यहाँ पे 80% नाइट्रोजन ऑक्साइड देखने को मिलेंगे एंड कार्बन मोनोऑक्साइड देखने को मिलेंगे दिल्ली के एयर में। तो ये भी एक प्रॉब्लम है। साथ ही इंडस्ट्रियल पॉल्यूशन की बात करें तो दिल्ली में बहुत सारे इंडस्ट्रियल क्लस्टर्स हैं, छोटे छोटे स्मॉल इंडस्ट्रीज़ आपको इंडिया में देखने को मिलेंगे जो कि एयर, वाटर और सॉइल इमिशंस को उस तरीके से मीट नहीं करते। इनकी जो लिमिट है ना वो यहाँ पे एक्सीड हो जाती है। साथ ही इमिशन अगर हम लोग पावर थर्मल प्लांट से देखें जो कि दिल्ली में है, तो ये भी आपका पॉल्यूटेड एयर अल्टीमेटली यहाँ से पॉल्यूटेड एयर ही देखने को मिलता है कि निकलते हैं। स्टबल बर्निंग, स्टबल बर्निंग क्या होता है कि जब यहाँ पे हार्वेस्ट सीज़न आती है अक्टूबर के एंड में, तब यहाँ पे जो हार्वेस्टिंग होती है फसलों की, तो उस समय आपको देखने को मिलेगा कि बहुत सारे जो बाई प्रोडक्ट्स होते हैं वो ओपन फील्ड में इसी तरीके से रख दिया जाता है, उन्हें जो है क्लीन नहीं किया जाता, तो उसके, उसको ओपन फील्ड में जला दिया जाता है, जिससे क्या होती है ना कि उससे काफ़ी ज़्यादा एयर पॉल्यूशन निकल कर आती है। तो जैसे न्यू हार्वेस्ट सीज़न स्टार्ट हो रहा है तो फार्मर्स जो है वो यहाँ पे आग लगा देते हैं, पूरे राइस स्टॉक हो गए या फिर स्ट्रॉ हो गए, तो ये काम किया जाता है, तो इससे काफ़ी ज़्यादा जो है एयर पॉल्यूशन निकलती है। साथ ही कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ भी हैं। आप देखो जो कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ होती है उसमें से बहुत ज़्यादा फाइन डस्ट निकलते हैं जो कि एक स्मोक को कंट्रीब्यूट करते हैं। अगर हम लोग यहाँ पे Delhi pollution control committee officials के अकॉर्डिंग देखें तो थर्टी परसेंट जो एयर पॉल्यूशन है टेरिटरी में वो डस्ट से होते हैं। जो कंस्ट्रक्शन साइट है जहाँ पे बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन हो रही है, रोड कंस्ट्रक्शन हो रही है, तो उस कंस्ट्रक्शन साइट से काफ़ी ज़्यादा जो है आपका पॉल्यूशन निकलता है। ओपन वेस्ट बर्निंग की अगर हम लोग बात करें, एज़ पर ए स्टडी जो कि आई I T Kanpur के द्वारा है, तो जो बर्निंग होती है गार्बेज की, यानी कि जो कचरे यहाँ पे लाए जाते हैं घर घर से कलेक्ट करके, वो ओपन में जो है वो डंप कर दिया जाता है और फिर वहाँ पे वो कचरे को जला दिया जाता है, जिससे आप देखो कि दिल्ली की जो एयर पोल्यूशन है वो टेन परसेंट से बढ़ जाती है। साथ ही कंबशन ऑफ फ्यूल्स भी है। फ्यूल की जो बर्निंग होती है, चाहे वो खाना बनाने में हो या फिर हीटिंग पर्पस में हो, स्पेशली जो पुअरर हाउसेज है, तो इसमें आप देखो कि विंटर सीज़न में क्या होता है ना दिल्ली में कि इमिशन बहुत ज़्यादा होते हैं ऐश का, कार्बन मोनोक्साइड का, तो ये भी एक रीज़न है। साथ ही जोग्राफिकल लोकेशन और क्लाइमेटिक कंडीशंस भी है, क्योंकि आप देखो दिल्ली जो है ना एक आपका इनलैंड लोकेशन है और यहाँ पे बहुत ठंड पड़ती है, बहुत ज़्यादा, मच मोर एफर्ट्स लगाना पड़ता है जिससे कि यहाँ इस रीजन की जो हवा है वो क्लीन हो सके। अगर हम लोग अदर मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ के कंपैरिजन में देखें तो ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे एफर्ट्स लगाया जाता है दिल्ली वाले रीजन में कि यहाँ पे आपका जो एयर है, बाकी यहाँ का जो इन्वायरमेंट है वो क्लीन हो सके। ओके, अदर सोर्सेज आप देखो जैसे कि इन सीटू पावर जनरेशन है, तो ये आपका डीजल जनरेटर सेट से होता है। सीजनल इमिशंस जो है वो आपका डस्ट स्टॉर्म से है, फॉरेस्ट फायर्स है, तो ये सब भी कुछ ऐसे रीजन्स है जिसके कारण आप देखो एड ऑन हो जाती है एयर पॉल्यूशन की कंडीशन। अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि इम्पैक्ट क्या है एयर पॉल्यूशन का। तो यहाँ पे एयर पॉल्यूशन की जो टॉपिक है ना वो आपकी पूरी तरीके से कंप्लीट हो रही है। जैसे हेल्थ में अगर हम लोग देखें तो फाइन पार्टिकल्स जो कि पी एम टू पॉइंट फाइव है, आपके लिए एक और क्वेश्चन है कि आपको ये बताना है कि पी एम टू पॉइंट फाइव और पी एम टेन इन दोनों में क्या डिफरेंस है। तो पी एम टू पॉइंट फाइव जो है ये आप देखो कि सबसे ज़्यादा हेल्थ रिस्क होता है, क्योंकि थोड़ा बहुत आती हूँ मैं कि पी एम टू पॉइंट फाइव जो है वो छोटे पार्टिकल्स होते हैं, तो ये ईजिली इनहेल हो जाती है और ये जाकर हमारे लंग्स वगैरह हार्ट वगैरह में स्टक हो जाती है। साथ ही इकॉनमी बेसिस पे देखें तो दिल्ली की जो ये पुअर एयर क्वालिटी है ना, इससे आप देखो कि जो कॉर्पोरेट हेड्स है ये सब जो है वहाँ पे प्रॉब्लम होती है। साथ ही अर्बन कम्युनिटीज़ के जो अदर काम है वो यहाँ पे पुशअप हो जाते हैं। साथ ही एस्टिमेटेड इकोनॉमिक कॉस्ट आप देखो पी एम टेन पॉल्यूशन का दिल्ली के लिए, तो वो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बढ़ते गया है।
तो ये सारे इकॉनमी पे भी इसकी प्रेशर पड़ती है, इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। इन्वायरमेंट तो आप समझ ही रहे हो, अगर एयर पॉल्यूशन है तो इससे हमारे नेचर इकोसिस्टम जो है उसमें अफेक्ट होगी, इसके फंक्शन में, इसमें ग्रो होने में। एजुकेशन की बात करें तो कंसिस्टेंट आप देखो कि स्कूल बंद करने पड़ते हैं, जिससे बच्चों की जो एजुकेशन है लर्निंग गैप आ जाती है। हाई लेवल है एयर पॉल्यूशन का, जिसके कारण जो है स्टूडेंट की एबिलिटी पे इम्पैक्ट होता है। साथ ही एग्रीकल्चर देखें तो एयर पॉल्यूशन जो है वो एसिड रेन में रिजल्ट इसकी देखने को मिलती है, क्योंकि जो एयर पॉल्यूशन है उसके कारण आप देखो कि सल्फ़र डाइऑक्साइड और जो नाइट्रस ऑक्साइड है वो यहाँ पे आपका रेन के फॉर्म में, जिसे हम लोग एसिड रेन कहते हैं, वो होती है और जिसके कारण जो बहुत सारे फसलें हैं वो बर्बाद हो जाती है। ग्राउंड लेवल ओजोन है, जिसके कारण आप देखो एग्रीकल्चर और जो फॉरेस्ट यील्ड है वो अफेक्ट होते हैं और फर्दर इससे क्या होता है कि जो ग्रोथ वगैरह है वो यहाँ पे रुक जाती है। तो ये बातें हो गई। अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि क्या स्टेप्स लिया गया है जिससे कि एयर क्वालिटी जो इस रीजन में है, दिल्ली प्लस एनसीआर वाले रीजन में, वो इम्प्रूव हो सके। सो ये टेन पॉइंट एक्शन प्लान है। ये टेन पॉइंट एक्शन प्लान है जिसमें कि आपका टेन स्टेप्स रखा गया है दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा कि वो एयर पॉल्यूशन को रिड्यूस करेंगे। अब इसमें क्या है कि सबसे पहले डिकम्पोज़र प्रिपेयर किया जा रहा है। ये पूसा डिकम्पोज़र है। पूसा डिकम्पोज़र एक आपका टैबलेट के जैसा होता है और इसको अगर उस फील्ड में छिड़काव कर दे तो बहुत ही जल्दी जितने भी बाई प्रोडक्ट्स है वो ऑटोमेटिक जो है डिकम्पोज हो जाएंगे, इससे एयर पॉल्यूशन नहीं होगी। इसके अलावा और भी है, आप देखो कि फायर क्रैकर पे जनरली जो दीपावली की टाइम होती है उस समय आप देखो कि फायर क्रैकर पे जो है बैन लग जाती है। साथ ही यहाँ पे स्मोक टावर जो है कई जगह इंस्टॉल किया गया है। इको वेस्ट पार्क जो है वो यहाँ पे कंस्ट्रक्ट की जा रही है जिससे कि एयर पॉल्यूशन को यहाँ पे टैकल किया जा सके। सेकेंड है कि स्ट्रिंजेंट पॉल्यूशन नॉर्म्स है कोल बेस्ड पावर प्लांट के लिए। तो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अगर हम लोग देखें तो पॉल्यूशन नॉर्म्स को टाइट किया गया है for coal based thermal power plant, वो भी 2015 में। तो इम्प्लीमेंटेशन जो है इसको एक्सटेंड कर दिया गया, पहले 2017 में करनी थी बट अब इसको 2022 कर दी गई है। थर्ड है national action national clean air programme है। एक्चुअली ये long term time bound national level strategy है कि किस तरीके से एयर पॉल्यूशन जो प्रॉब्लम है उसको यहाँ पे टैकल करनी है और इसमें टारगेट रखा गया है कि twenty to thirty percent reduction करनी है पार्टिकुलेट मैटर कंसंट्रेशन में, वो भी कब तक, तो ट्वेंटी ट्वेंटी फोर तक। तो ये चीज़ें ध्यान रखनी है। और टू थाउजेंड सेवनटीन एक बेस ईयर है, it means कि टू थाउजेंड सेवनटीन में किस तरीके की एयर पॉल्यूशन थी, पीएम का पीएम टू पॉइंट फाइव का क्या लेवल था, उसको कंपेयर किया जाएगा ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में। ओके, साथ ही यहाँ पे भारत स्टेज नॉर्म्स है जिसके हम लोग बी एस कहते हैं यहाँ पे। तो बी एस फोर से हम लोग स्किप हो गए किसमें, बी एस फाइव को स्किप किया हमने और अब हम लोग जंप हो गए बी एस सिक्स में। क्यों ये किया गया, तो दिल्ली पहली ऐसी सिटी हमारे देश में बनी जिसमें कि हाईएस्ट इमिशन स्टैंडर्ड देखने को मिला। ठीक है, तो इसमें क्या हुआ ना कि ये जो बी एस फोर स्टेज का था जिसमें काफ़ी पॉल्यूशन इमिट होती थी। अब यहाँ पे बी एस सिक्स में हम लोग जब इसको शिफ्ट हुए तो इससे क्या होगा ना कि इससे पॉल्यूशन इमिशंस जो है यहाँ पे कम होगी। तो जो बी एस है यानी कि यहाँ पे भारत स्टेज इमिशन नॉर्म्स है, ये एक स्टैंडर्ड है जो कि सरकार के द्वारा बनाया गया है और एयर पॉल्यूटेंट्स जो है मोटर व्हीकल से कितने निकलते हैं उसको रेगुलेट किया जाता है। साथ ही आप देखो टेक्नोलॉजी अपग्रेड किया जा रहा है इंडस्ट्रीज़ में। टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन है वो भी जो ईंट बनाए जाते हैं इंडस्ट्री में उसमें किया जा रहा है, जिससे कि जो इमिशन है वो रिड्यूस कर सके। साथ ही commission for air quality management है, ये भी आपका बनाया गया है एक्ट के द्वारा, जिससे कि यहाँ पे रिसर्च, आइडेंटिफिकेशन, रिजोल्यूशंस कर सके जो भी प्रॉब्लम है। साथ ही चीप फ्यूल पे बैन किया गया है, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बैन किया गया कि जो पेट्रोलियम कोक को यूज़ करते बहुत सस्ते होते, पीट कॉक को यूज़ करते, इनके यूज़ को रोकना चाहिए, फर्नेस ऑयल की जो यूज़ है उसको रोकना चाहिए। साथ ही दिल्ली इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी है, तो दिल्ली इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी है जिसमें कि यहाँ पे आपका डिमांड इंसेंटिव्स प्रोवाइड किया गया electric two wheeler cars, auto rickshaw, e rickshaw, e carts और गुड कैरियर्स को यहाँ पे परचेज़ करने के लिए। अदर इसके अलावा भी आप देखो कि शॉर्ट टर्म मेजर्स दिए गए, जैसे कि टाइम टू टाइम जो है वो सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पे कुछ स्टेप्स दिए जाते हैं, जैसे फायर क्रैकर्स के लिए यहाँ पे बैन करना होता है, ऑड इवन फार्मूला लेकर आना होता है, या फिर जो व्हीकल्स है उसको अदर स्टेट से जो है एंट्री बैन कर दिया जाता है कि दूसरे स्टेट से जो है व्हीकल एंट्री ना करें। साथ ही कंस्ट्रक्शन और डिमोलिशन जो एक्टिविटीज़ है इस पर रोक लगा दिया जाता है। तो ये टाइम टू टाइम है, जब पर्टिकुलेट मैटर 2.5 इंक्रीज़ हो जाए, जब यहाँ पे इमिशन बहुत ज़्यादा होने लगे पोल्यूशन की, तब इस तरीके के स्टेप्स ली जाती है। Fine, so these are the steps जो कि आपको यहाँ पे बहुत ही बेहतरीन तरीके से बताया गया। तो I hope कि आपको यहाँ पे प्रॉब्लम ना हो। अब आप ये सोचो कि एयर पोल्यूशन की जो यहाँ पे प्रॉब्लम है दिल्ली में, वो हर एक साल निकल कर आती है विंटर सीज़न में, और इतने सारे हम लोग कह भी रहे कि सरकार के द्वारा स्टेप्स लिया गया है, लेकिन फिर भी क्यों नहीं एयर पोल्यूशन जो है टैकल होती है? ये हर साल हमें क्यों देखने को मिलता है? क्या चैलेंजेस आ रही है जिसके कारण आप देखो कि जो चाह के भी जो है दिल्ली गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो दिल्ली एनसीआर में जो एयर पोल्यूशन है वो कम नहीं कर पा रहे। सबसे पहली बात है कि लैक ऑफ प्री एम्प्टिव मेजर्स, यानी कि जो यहाँ पे प्री एम्प्टिव्स और एंटिसिपेटरी मेजर्स जो है वो यहाँ पे इसकी कमी है। आप देखो जब पोल्यूशन आने वाला होता है ना, तो इससे पहले जो है किसी भी तरीके का प्लान नहीं किया जाता है। जब पोल्यूशन की लेवल बढ़ जाती है दिल्ली में, तब एट ए टाइम आप देखो कि सबकी दिमाग खुलती है और फिर लगता है कि अच्छा कुछ एक्शन लेनी चाहिए। तो ये सबसे पहली प्रॉब्लम है। सेकंड है कि नॉन कंप्लाइंसेस, जितनी भी इंपॉर्टेंट नॉर्म्स है उसके साथ कंप्लाइंसेस होते हुए नहीं देखने को मिलेगा। सारे लेवल ऑफ गवर्नमेंट जो है इसमें बहुत तरीके के नॉर्म्स प्रोवाइड किए गए कि कैसे बेस्ट एयर क्वालिटीज़ जो है वो यहाँ पे इनएडिक्वेट है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो सरकार है और जो लोकल म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन है वो एडिक्वेटली जो है इंश्योर नहीं किए कि हाँ कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री जो है उसकी कंप्लाइंस को, कि कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री यानी कि जितने भी इंडस्ट्री जो कि कंस्ट्रक्शन की एक्टिविटीज़ करते हैं तो उनके कंप्लाइंसेस जो है आपको नहीं देखने को मिलेगा इन्वायरमेंटल रेगुलेशंस के साथ। तो ये भी एक प्रॉब्लम है। साथ ही इनएडिक्वेट हेल्प है, नेबरिंग स्टेट के द्वारा इस तरीके का हेल्प नहीं किया जाता है, जस्ट because क्योंकि आप देखो दिल्ली जो है एक लैंडलॉक स्टेट है और जो एयर क्वालिटी है वो डिपेंड है इनके नेबरिंग स्टेट में, क्योंकि आप देखो कि जो स्टबल वाली बर्निंग वाली रीजंस है वो आपका हरियाणा पंजाब में स्टबल बर्निंग होती है और उसके कारण जो एयर पोल्यूशन गंदी होती है वो दिल्ली एनसीआर वाले लोग जूझते हैं। साथ ही जो चीप फ्यूल है जैसे पिट कॉक है, तो ये भी बहुत ही नेबरिंग स्टेट जो आपको दिल्ली में देखने को मिलेगा, अगल बगल के राज्य, उसमें बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। उसके इस्तेमाल से जो गंदी इमिशन होती है यानी ग्रीन हाउस गैस की इमिशन होती है, उसके कारण जो है इसका प्रभाव हमें दिल्ली में देखने को मिलता है। ब्यूरोक्रेटिक अपैथी भी है, कई बार ये देखने को मिलेगा। इवन रिसेंटली भी आप देखो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा क्रिटिसाइज़ किया गया है ब्यूरोक्रेसी को और ये पॉइंट आउट किया गया है कि क्लियर ब्यूरोक्रेटिक इनर्शिया होनी चाहिए। तो जब सुप्रीम कोर्ट ये कह रही है कि सारे जो डिसीजंस लिया गया है ये काफ़ी ईजी या फिर डिफ़िकल्ट है, ये इस चीज़ पे मैटर करता है कि दिल्ली गवर्नमेंट जो है कितना अच्छे तरीके से काम करते हैं एयर पॉल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए। साथ ही सब पब्लिक सपोर्ट की भी कमी है। ये एक एविडेंस है जो कि आप देखो यहाँ पे कि ऑड एंड इवन रूल जो लाया गया था इसमें बहुत सारे पब्लिक जो है सपोर्ट नहीं कर रहे थे। इवन फायर क्रैकर जो बैन करने की बात की जाती है, जितना बैन होता है उतने ही लोग जम कर पट, पड़ा, पटाखे जो है वो जलाते हैं। साथ ही ओपन वेस्ट बर्निंग है, खुले में आप देखो कि कचड़ों को जलाया जा रहा है। साथ ही बिल्डर्स अपोजिशन है कि जो कंस्ट्रक्शन बैन लगाया जाता है ना, तो बहुत सारे बिल्डर्स हैं जो कि इसके अगेंस्ट में प्रोटेस्ट करते हैं। तो ये भी बात है कि लोगों का साथ भी ज़रूरी है। अगर हमारे हमें जो है क्लाइमेट चेंज को इसके इम्पैक्ट को रोकना है तो हमें हर एक इंसान को अपने स्तर पर कुछ चेंजेस लाने होंगे। तो पीपल्स की सपोर्ट के बिना ये बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो सकता है। वे फॉरवर्ड में बताया जा रहा है कि हमें dedicated air quality forecasting cells रखनी चाहिए। अब दिल्ली की बात करें तो दिल्ली को ये ज़रूरत है कि dedicated air quality forecasting cells हो, जिससे कि जो ये आपका ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान है ये सही तरीके से यहाँ पे रोल आउट हो सके, एक प्रिवेंटिव मेजर्स जैसा हम लोग इसको देख सके। बिहेवियर चेंज की अगर हम लोग बात करें तो पब्लिक बिहेवियर को यहाँ पे नर्ज होना चाहिए, एक सुटेबल इंसेंटिव्स यहाँ पे प्रोवाइड करनी चाहिए कि हर एक लोग जो है उस तरीके के स्टेप्स ले जिससे हमारी इन्वायरमेंट फिर से स्वच्छ हो सके। साथ ही फ्यूल इफ़िशियंट होनी चाहिए, ज़ीरो और लो इमिशन व्हीकल्स को प्रमोट करने की ज़रूरत है। आप देखो पेट्रोल और डीजल से जितना इमिशन होता है उससे बेटर है कि आप सीएनजी कार लो, उससे बेटर है कि बेटर है कि ई व्हीकल जो है इसको इंकरेज करना चाहिए और सरकार को भी टैक्स इंसेंटिव्स देनी चाहिए, टैक्स में छूट देने की ज़रूरत है। साथ ही इलेक्ट्रिक मोटर्स जो है इनको यहाँ पे प्रमोट करने की ज़रूरत है। कैपेसिटी बिल्डिंग की बात करें तो मोर अवेयरनेस होने की ज़रूरत है, ठीक है, पॉलिसी मेकर्स में और पब्लिक में भी। साथ ही इंटर स्टेट कोऑर्डिनेशन की बात करें तो इसकी भी ज़रूरत है नेबरिंग स्टेट में, जैसे कि आप देखो हरियाणा, पंजाब है, तो ये सारे जो राज्य हैं इनके कारण आप देखो एक्टिविटीज़ ये करते हैं लेकिन झेलते हैं दिल्ली जैसे राज्य। तो ये भी बात है दिल्ली यूनियन यूनियन टेरिटरीज, ओके, तो ये भी ध्यान रखना है। So these are the way forwards जो कि आप बेटर तरीके से समझ ही रहो। सबसे ज़्यादा जानने की ज़रूरत है कि चैलेंजेस कहाँ आ रहे हैं, तो उसे भी हम लोग डील कर लिए। अब देखिए विंटर में जो है क्या रीज़न है कि एयर पॉल्यूशन बहुत बढ़ जाता है। टेम्परेचर इन्वर्जन होते हैं ना, टेम्परेचर इन्वर्जन कहने का मतलब है कि सरफेस जो टेम्परेचर है वो बहुत लो हो जाते हैं, जिसके कारण टेम्परेचर इन्वर्जन यानी कि जितनी भी रोशनी आती है, किरण आती है, वो वापस वापस जो है इन्वर्ट नहीं हो पाती है, जिसके कारण आप देखो कि हाँ जो पोल्यूशन है उसकी लेवल बढ़ जाती है।
डेंसर विंड है, कोल्ड डेंसर विंड है जिसमें कि लो स्पीड होती है और इसके कारण आप देखो कि जो पॉल्यूटेंट का डिस्पर्शन रेट है वो भी कम हो जाता है। हवाएँ जो है वो गंदी हवा एक जगह से दूसरी जगह जो है उड़कर जल्दी से नहीं जा पाती, डेंस विंड होती है। प्री हार्वेस्ट सीज़न और स्टबल बर्निंग है, ये दोनों जो है कोइंसाइड करता है हमारे दिल्ली के विंटर से। साथ ही फायर क्रैकर्स की बर्स्टिंग, जब यहाँ पे आपका हार्वेस्टिंग का टाइम होता है, स्टबल बर्निंग से जो पोल्यूशन बढ़ती है तो उसमें जो है कहते हैं ना कि चार चाँद लगाने के लिए <laughs> दीपावली आ जाते हैं और फायर क्रैकर्स के कारण जो है पूरी तरीके से और भी पॉल्यूशन बढ़ जाता है। और वेस्ट का जो है आप देखो कि खुले में इसको जलाया जाता है जिसके कारण और भी यहाँ पे बहुत सारे पॉल्यूशन देखने को मिलते हैं। यस, मुझे ये बताना था ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि स्टेज वन में है, यहाँ पे देखा जाता है moderate to poor quality air की कैसी है। स्टेज टू में देखें तो वेरी पुअर एयर क्वालिटी है। स्टेज थ्री कहने का मतलब है कि सिवियरली पोल्यूटेड एयर है। एंड यहाँ पे स्टेज फोर है इमरजेंसी। इमरजेंसी कहने का मतलब है कि सब कुछ हाथ से निकल गया, बहुत ही ज़्यादा एयर पोल्यूशन हो चुकी है। इवन आप बाहर भी निकलो तो आपको आइज़ में इरिटेशन होगी, इवन आप जो है सही तरीके से इनहेल भी नहीं कर पाओगे, आप सांस लोगे तो आपको बहुत अजीब सी फीलिंग होगी, तो इस तरीके की चीज़ें हो जाती हैं। तो ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान में ये देखा जाता है कि एयर क्वालिटी किस स्टेज में है और उस हिसाब से जो है प्लान बनाई जाती है। Okay, so air pollution in national capital region, this is one of the most important article. और मुझे आपको लग, मुझे ऐसा लगता है कि आपको each and every point clear हो गए कि ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान क्या है, रीज़न क्या है हाई पोल्यूशन का एनसीआर वाले रीजन में, रीज़न क्या है कि विंटर में ही राइज होते हैं पोल्यूशन, साथ ही इसका इम्पैक्ट क्या है, चैलेंजेस क्या है, स्टेप्स क्या है और वे फॉरवर्ड क्या है। हर एक पॉइंट मैं यहाँ पे क्लियर करते हुए चली हूँ। इसके अलावा भी आपको अगर कोई भी डाउट क्वेरी सजेशन है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। और इसके अलावा आपको अगर ये लेसन अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए। Vision Ias की टेस्ट सीरीज़ आपको ज्वाइन करनी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ईमेल आईडी है, वहाँ पे जाकर आप मेल कर सकते हो। मिलती हूँ कल इसी टाइम पे, आज के लिए बस इतना ही। Thank you.